हमारे पूर्वजों का अध्ययन है। जो हमारे पूर्वज कर चुके हैं वो हम लोग अब पढ़ेंगे, वही इतिहास है। क्लियर? तो अभी तक हमने ये बताया है कि साक्ष्य जो है तो हर काल के अलग-अलग होंगे। ठीक, देखो इतिहास जब भी शुरू होगा, किसी को कहीं दिक्कत होगी तो बताइएगा। ठीक, इतिहास में कोई ना कोई घटना घटित होगी और वो घटना प्राकृतिक नहीं होगी, घटना मानव के द्वारा घटित की गई होगी। क्लियर? घटनाएँ दो प्रकार की हो सकती हैं, एक प्राकृतिक घटना हो जैसे भूकंप, ज्वालामुखी, और एक घटना वो हो जो इंसानों ने की हो। ठीक, तो कोई ना कोई घटना घटी होगी और जो घटना घटी होगी उस घटना को घटित करने वाला कोई ना कोई व्यक्ति होगा, अकेला भी हो सकता है और समूह में भी हो सकता है, है ना। और घटना किसी न किसी काल या समय में घटित हुई होगी। ठीक, और घटना किसी न किसी स्थान पर घटित होगी। बस इतिहास इन्हीं चार चीजों का अध्ययन है और कुछ नहीं इतिहास में। एक है वो घटना, ठीक, घटना में वो शामिल व्यक्ति या व्यक्ति समूह, और घटना का समय और घटना का स्थान। ठीक, जब आप डीएसपी बनेंगे, पुलिस अधिकारी बनेंगे और कोई घटना घट जाएगी, घटित हो जाएगी, तो वहां जांच करने जाएंगे, तो यही चार चीजें घटित वहां भी जांच करते हैं। करते हैं कि नहीं करते? घटना कहाँ घटी हुई है, घटना क्या है, घटना में शामिल व्यक्ति कौन है और किस समय घटी है। तो जब आएंगे डायरी लिखेंगे, है ना, तो उस डायरी में लिखा जाएगा कि फला घटना फला स्थान पर फला समय पर फला व्यक्तियों के द्वारा घटित की गई, तो वो इतिहास है। बात क्लियर? तो एक काल समूह में एक स्थान विशेष पर कुछ व्यक्तियों के समूह द्वारा या किसी एक व्यक्ति के समूह द्वारा किए गए क्या कार्यों का जो अध्ययन है वो इतिहास है। तो क्या पुलिस जो जांच करने जाती है वो इतिहास हो गया? हो गया। लेकिन उसमें और इसमें अंतर ये है कि इतिहास कुछ समय पहले घटित होता है। एक तरीके से देखें तो ये भी इतिहास ही है, इतिहास ही खंगालने गए वहां की घटना का क्या काम हुआ है। पर यहाँ हम लोग इन सबका वैज्ञानिक अध्ययन करते हैं। कैसा अध्ययन? वैज्ञानिक अध्ययन। तो इतिहास की परिभाषा आपको रटने नहीं जाना है, ठीक, बस इतना समझना है कॉन्सेप्ट के तौर पर कि घटना, व्यक्ति, है ना, काल और स्थान जब पढ़ेंगे तो ये हमें पता होना चाहिए। जैसे मान लेते हैं गांधी जी ने जो आंदोलन चलाए, उन आंदोलनों का समय क्या था, आंदोलन कहाँ चले, आंदोलन में शामिल व्यक्ति कौन थे, बस, है ना, ये चारों चीजें हो जाएंगी तो आपका काम हो जाएगा। आंदोलन कहाँ से चलाया गया, कुछ भी पढ़ रहे हो इतिहास में तो ये चार फार्मूला आप रखें। कोई भी इतिहास का टॉपिक पढ़ रहे हो तो मिक्स करके मत पढ़िए, एक घटना उठाइए, उस घटना का व्यक्ति समूह देखिए, काल देखिए, स्थान देखिए, और जब लिखिए परीक्षा में कोई घटना लिखने को आ जाए तो यही चारों चीज आपको उस घटना मतलब उसमें लिखना है। तीन नंबर का है तो इतना ही एक एक लाइन में लिख देना है, है ना। पांच नंबर का है तो इसको थोड़ा बड़ा करके इतना ही लिख देना है, घटना को डिटेल से समझा देना है, है ना। और ग्यारह नंबर का है आपका जो, तो थोड़ा और डिटेल से समझा देना है। होती इतनी चीजें हैं, तो जब हम लोग पढ़ेंगे तो इतनी चीजें पढ़ेंगे। बात क्लियर? थोड़ा सा बैक में चलते हैं हम लोग। देखो, कल हम लोगों ने कल तक जो समझा है वो ये समझा है कि इतिहास में वहां से मतलब इतिहास वहां से शुरू होता है जहां से मानव की गतिविधियां। घटना, यदि घटना में शामिल व्यक्ति मतलब घटना में व्यक्ति शामिल नहीं है तो वो घटना कैसी घटना हो जाएगी? प्राकृतिक घटना हो जाएगी। ठीक है, घटा होगा कहीं, जैसे कोई ज्वालामुखी कहीं फट रहा है, अपने आप फट रहा है, तो उसका काल हो सकता है, काल होगा। पढ़े होंगे भूगोल में, भूवैज्ञानिक कालक्रम, पैलियोजोइक, ओलिगोजोइक, मतलब इस टाइप के बहुत सारे पढ़े होंगे, तो वो प्राकृतिक हो गया। लेकिन घटना में यदि व्यक्ति शामिल हो गया तो क्या हो गया? ऐतिहासिक हो गया, वो इतिहास का विषय बन गया। तो समझिए, मानव होगा, हमने इतना बताया आपको कि मानव पहले कहाँ रहता था? जंगल में। मानव पहले कैसा था? शिकारी। आखेटक निवास पहले कैसे थे? अस्थाई, कहीं गुफाओं में ही उनका निवास रहता था, स्थायी आवास बनाना नहीं सीखे थे। फिर एक इंटरवल आता है और उस इंटरवल में मानव में थोड़ा सूझबूझ या बुद्धि डेवलप हो जाती है, और इस इंटरवल का नाम हम लोग देते हैं नौ पाषाण काल। नौ पाषाण काल आएगा। नौ पाषाण काल के बाद मानव जंगलों से नदियों के किनारे बस्तियां बनाना शुरू करेगा, है ना। आखेटक से कृषि की ओर और पशुपालन की ओर। जब कृषि सीखेगा तो क्या करेगा? पशुपालन। और अस्थायी जीवन, क्योंकि एक बार बीज वो करके यदि दूसरी जगह चला गया तो बीज काटने भी तो आना है ना, फसल काटने भी तो आना है, तो फिर क्या करेगा? वो जाएगा कहीं नहीं तब तक जब तक वो फसल पक नहीं जाएगी, जब तक वो फसल का अन्न ले नहीं ले, लेगा। ठीक, तो वो अब वो जाएगा भी तो जंगल जाएगा, लकड़ी लेके चला आएगा वहां पे, फिर से वापस शिकार करके फिर से वापस चला आएगा। कोई जंगली का मतलब संग्राहक होगा, मतलब वन उपज जो निकलते हैं वो लेके फिर चला आएगा कहाँ? अपने कुटिया पे। एक कुटिया उसने बना रखी होगी घास फूस की, और अभी कुटिया किसकी बनेगी? घास फूस की।
बांस की, लकड़ियों की, पत्तों की, यही बनेंगी। ठीक, इस समय का मानव जो होगा तो जब नवपाषाण में आएगा तो थोड़ा विवेक आएगा, जब थोड़ा विवेक आएगा तो स्थायी बस्तियां बनना शुरू होंगी, और स्थायी बस्तियां ही मानव की पहली झोपड़ियां थी जहां से गांव बसने शुरू हुए। ठीक, और यही बुद्धि, ये काल कब का है? अब ये तो घटना हो गई, स्थान हम लोग अभी भारत के बारे में पढ़ रहे हैं। ठीक, तो ये भारत के किस क्षेत्र में होगा? भारत के उस क्षेत्र में होगा जहां जंगल बसे होंगे, जहां जहां नवपाषाण कालीन बस्तियां पाई गईं, जहां जहां पाषाण कालीन संस्कृतियां खोजी जा चुकी हैं। ठीक, तो मध्य प्रदेश के में तो सबसे पहले अपना भीमबेटका, हथनौरा, आदमगढ़ की गुफाएं जहां से पाई गई, है ना। भारत में यदि पूरे भारत की देखेंगे तो कई जगह मिल सकती हैं, कुछ दक्षिण भारत में मिली हैं, कुछ पश्चिमोत्तर भारत में जहां हड़प्पा बसी वहां मिली हैं बस्तियां। तो ये बस्तियां, ये काल आपका लगभग दस हजार बीसी का होता है, नवपाषाण काल। ठीक, उसके बाद यहां से आते आते जब हम लोग हड़प्पा पहुंचते हैं तो इंसान की बुद्धि इतनी डेवलप हो जाती है कि वो स्थायी निवास ही बनाना नहीं सीख लेता, बल्कि उस निवास में जितनी शहरी जरूरतें होती हैं, जितनी इंसान की जरूरतें होती हैं, वो सब सीख जाता है। इसीलिए शहरी संस्कृति का उदय हुआ, हड़प्पा सभ्यता। यहां तक हम लोग चर्चा किए थे, बात क्लियर? थोड़ा आगे बढ़ते हैं इससे, कोई दिक्कत यहां तक? बस यूं ही थोड़ा थोड़ा कॉन्सेप्ट समझते चलते हैं, फिर समझिएगा। एक छोटा सा भारत का नक्शा मैं बनाता हूं आप लोग के लिए, बहुत अच्छा बनता तो नहीं है पर कोशिश करता हूं। ठीक बना है, हो गया, मान लीजिए आपको समझना है तो ये आपका भारत है, और इस भारत में ये हमारा यहाँ पे इतना एमपी है। यही आपकी एक नदी बहती है, कौन सी नदी? हाँ नर्मदा है, मैं नर्मदा बनाना चाह रहा हूं। कौन सी नदी? नर्मदा। एक नदी यहां से आती है, निकलती है, जो इधर जाती है, गंगा, भारत में। ठीक, एक नदी यहां से निकल के यूं बहती है, सिंधु, भारत में। ठीक, यहां आपका ये आपका पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ईरान, ये सब लेते हुए, तो ईरान में नहीं पहुंची है नदी, ठीक है, ये लेते हुए आपकी एक सभ्यता बसी, ईरान नहीं पहुंचा है सभ्यता, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बलूचिस्तान, ठीक है ना। और उस सभ्यता का नाम क्या है? सिंधु सभ्यता। तो सिंधु सभ्यता नाम ही सिंधु नदी पर हुआ। नदियों के किनारे मानवों ने बस्तियां बनाई, और ये बस्तियां जो बनी वो शहरी बस्तियां थीं। कैसी?
आपको हड़प्पा में कुछ नहीं आता, पर शहर देखे हैं तो शहर की पूरी संकल्पना याद कर लीजिए, एक एक घटना सब कुछ हड़प्पा में हो रहा था, ठीक। सिवाय ये नहीं था कि मूर्तियां नहीं बनी थी, मंदिर नहीं बने थे, पूजा नहीं हो रही थी, ठीक। मूर्ति पूजक नहीं थे, मंदिर नहीं बने थे, मंदिरों का निर्माण तो अभी हो ही नहीं रहा है, वैदिक काल में भी नहीं था, तो मूर्ति पूजा के कोई ऐसा साक्ष्य नहीं मिलता है हड़प्पा में, ठीक है। बाकी सारी चीजें शहर से तुलना करिए। फिर 2500 बीसी, मैं एक मोटा मोटा वो काल लेके चल रहा हूं जो लगभग सभी इतिहासकार मानते हैं, 2500 बीसी में तो घटना क्या है? सिंधु सभ्यता का बसना घटित कहाँ हुई? पश्चिमोत्तर भारत में, ठीक। काल क्या है? 2500 बीसी। किसी एक व्यक्ति का नाम है क्या? नहीं है। इसमें किसका नाम आएगा? मानवों के। क्या हमने आज तक पढ़ा कि हड़प्पा सभ्यता को बसाने वाले लोग कौन थे? नहीं पता है, अज्ञात है, अज्ञात नहीं है, अज्ञात है, ठीक है। उसके बारे में हमें कोई आइडिया नहीं है। फिर क्या हुआ? फिर धीरे धीरे ये समा, ये सभ्यता समाप्त हो गई। ये सभ्यता समाप्त हो गई, ये हमको कैसे पता चलेगा? क्योंकि ये सभ्यता उस रूप में कहीं पाई नहीं गई। उसके मिले हमको अवशेष। जब 1920 से इसकी खुदाई शुरू हुई, खुदाई थोड़ा और पहले से शुरू हुई, लेकिन जो पहले स्थल मिले 1920-21 में, ठीक, तो वहां हमको केवल क्या मिला? इसका अवशेष। और अवशेषों का अध्ययन करके ही हम, अवशेष मतलब साक्ष्य, इतिहास में अवशेष मतलब साक्ष्य, तो हमको मिले साक्ष्य, और साक्ष्यों को पढ़ करके ही हमने अनुमान लगाया कि हाँ एक नगरीय सभ्यता थी जो संभवतः जल में डूबने के कारण नष्ट हो गई, ठीक। जल में डूबी ये कैसे पता चला? क्योंकि उसके ऊपर मिट्टियों का अवशेष जमा था, मिट्टी जमा थी, उसको खोदना पड़ा, तो जाहिर सी और नदी के किनारे है, तो हमने अनुमान लगाया कि नदी में बाढ़ आई होगी और बाढ़ के कारण बहुत सारी मिट्टी गाद जमा हो गई होगी, जिसके कारण ये डूब गई। ये सबसे मान्य संकल्पना है हड़प्पा सभ्यता के नष्ट होने का। बहुत सारी संकल्पनाएं और हैं। कुछ लोगों को कहना है कि बाहरी जो विदेशी आए उनको भगा दिए यहाँ से, है ना। कुछ लोगों का कहना है कि यहाँ से दूसरी जगह लोग पलायन होते गए और ये सभ्यता नष्ट हो गई। जैसे मान लीजिए कि भंवर कुआं से सारे लोग इधर पलायन हो रहे हैं धीरे धीरे भोलाराम की ओर, तो उधर की जो कोचिंग संस्थान है धीरे धीरे सब इधर शिफ्ट हो रही है, तो उधर धीरे धीरे कोचिंग की सभ्यता समाप्त हो जाएगी। ऐसा भी हो सकता है, संक्रमण वाली, है ना, हो सकता है। तो ये क्या हो रहा है, ये हट रहे हैं वहां से। कुछ दि, कुछ दिनों बाद ये जगह और आगे बढ़ जाए, यहाँ घोर शहरीकरण हो जाए और जगह ना मिले तो लोग धीरे धीरे और पीछे हटते जाएंगे, तो ये सभ्यता यहाँ से समाप्त हो जाएगी। तो कहने का मतलब सभ्यता समाप्त। जब वो सभ्यता समाप्त हुई उसके बहुत बाद बाद लगभग बहुत बाद नहीं, 1750 के आसपास बीसी के आसपास, 1750 बीसी के आसपास लोग मानते हैं कि हड़प्पा सभ्यता लगभग समाप्त हो गई। और 1500 बीसी में एक घटना घटित होती है, लोगों का मानना है कि आर्य लोग बाहर से आए, है ना। इसमें भी कई विवाद है। कुछ लोग मानते हैं कि बाहरी नहीं थे, कुछ लोग मानते हैं कि आर्य बाहरी थे, है ना। जो लोग मानते हैं कि आर्य बाहरी थे वो आए ईरान की देवबंद पहाड़ियों से आकर के यहाँ बसे। ईरान इधर हमने पहले ही बता दिया। तो यहाँ से आकर के ये हिंदू कुश दर्रा, खैबर दर्रा और हिंदू कुश दर्रा पार करते हुए भारत पहुंचे, ठीक। अब वो भारत पहुंच करके सिंधु में नहीं रुके, वो आए कहाँ, रुके कहाँ, गंगा नदी के किनारे बसे, ठीक। अब बहुत सारे सवाल ये भी हैं कि वो सिंधु में क्यों नहीं बसे। एक सवाल तो ये भी बनता है, इतिहासकार इसकी जांच पड़ताल कर रहे हैं, वो हमारे समझ मतलब हमारे खोज का विषय नहीं है। हमारे खोज का विषय है कि वो गंगा के किनारे बसे। अब गंगा के किनारे बसे तो उन्होंने जो सिंधु में हुआ था इसका मतलब वो नहीं देखे, और ये देखे होते तो सीधे पक्के मकान बनाते। यदि उसको देखे होते तो सीधे पक्के मकान बनाते। जैसे आप शहर आएंगे, पक्के मकान देखकर जाएंगे तो गांव में कच्चा क्यों प्रयास करेंगे बनाने का, पक्का बनाएंगे। देखे होते तो कच्ची सड़कें नहीं होती, पक्की सड़कें होती। स्नानागार वो भी बनाते, वैदिक सभ्यता के भी लोग, है ना। चौकोर सड़कें वैदिक सभ्यता के लोग भी बनाते, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। इसका मतलब आर्यों को या वैदिक सभ्यता बसाने वाले समूह को हड़प्पा सभ्यता के बारे में जानकारी नहीं थी। उनके आने तक वो सभ्यता नष्ट हो चुकी थी, ये हम लोग निष्कर्ष निकाल सकते हैं, ठीक। तो जब ये गंगा के किनारे बसेंगे तो क्या होगा, अब शुरू से समझते हैं। एक सभ्यता क्लियर हो गई कि नहीं क्लियर हो गई? अब आप उस पर लिख सकते हैं, और फैक्ट जो है तो कहां से पढ़ लेंगे, लूसेंट से, हो जाएगा काम आपका। ये कहानी हमने समझाई है, पढ़िएगा लूसेंट, मजा आएगा। तो यहां जो लोग बसेंगे ये एकदम ग्रामीण लोग थे। कल मैं चर्चा कर रहा था कि आपको समझ में आएगा कि हिंदू धर्म की पहचान में भगवा रंग ही क्यों है, शाकाहारी क्यों है, ठीक, क्यों मांस नहीं खाते हैं, सर्वथा नहीं खाते हैं ऐसा नहीं कह सकते हैं, लेकिन अधिकांशतः नहीं खाते हैं ये कह सकते हैं, ठीक। क्यों हमारे धार्मिक पहचान में नदियों का महत्व ज्यादा है, क्यों हमारे धार्मिक पहचान, हिंदुओं के धार्मिक पहचान में प्रतीकों का महत्व ज्यादा है, वृक्षों की पूजा क्यों करते हैं, बैल सॉरी गाय की पूजा क्यों, बैल की भी पूजा करते हैं, गाय की पूजा क्यों करते हैं, ठीक। नंदी बाबा बैल ही तो हैं ना, तो बैल की पूजा, गाय की पूजा, गौवंश को इतना क्यों मानते हैं, इस्लाम में क्यों हरे रंग का झंडा होता है, ये सब आपको इतिहास पढ़ने में समझ में आएगा। क्यों वो इस्लाम में सुबह सुबह उठ करके क्या करते हैं, नमाज के पहले एक घटना होती है, क्या करते हैं जो बुलाते हैं सबको, शब्द नहीं याद आ रहा मुझे, अजान, है ना? तो अजान क्यों होती है, इन सबका रीजन आपको समझ में आएगा जब आप उस क्षेत्र को समझेंगे तब कुछ क्लियर होगा आपको यहां से। तो एक यहां पे बसे नदी के किनारे, नदी है गंगा। अब जब लोग बसेंगे तो सबसे पहले उनकी जो पूर्ति होगी, आवश्यकता की पूर्ति, वो ये नदी करेगी। कृषि सीखे हुए हैं, खेती के लिए पानी कहां से मिलेगा? नदी से, ठीक। और ये जहां इस वैदिक संस्कृति का, जिसको बाद में सनातन संस्कृति कहा गया, हिंदू शब्द तो बहुत बाद में आता है, हिंदू शब्द तो जब भारत में फारसी अरबी भाषा आती है तब आता है ये शब्द, उस समय संस्कृति का नाम क्या रहा? सनातन या वैदिक संस्कृति। ये मैदान में, मैदान में प्लेन में, जहां भौगोलिक आकृति कैसी है? प्लेन की है, समझना। मिट्टी कैसी है? उपजाऊ है, खेती की संभावना पर्याप्त है क्योंकि नदी है, मिट्टी उपजाऊ है, खेती हो सकती है, पानी की उपलब्धता है एक बड़ी नदी के माध्यम से, हाँ, और घास फूस अच्छे उग आते हैं, ठीक। तो लोग मांस क्यों खाएंगे? जंगल नहीं है, जंगल यहाँ नहीं है, यहाँ क्या है? पूरा प्लेन है, घास है, इतनी बड़ी छोटी छोटी झाड़ियां हैं, बड़े बड़े जंगल नहीं है। तो ये जंगल में है ही नहीं, इनको जंगल काट के बसना ही नहीं पड़ रहा है। ये जहां बसे तो क्या हो सकता है? ये जहां बसे ये खेती हो सकती है, और खेती हो सकती है तो खेती करेंगे, ठीक। फसल हो सकती है, सब्जियां हो सकती है, सब्जियां खाएंगे। यहां बड़े जंगल नहीं है, जंगल नहीं है तो जंगली शिकारी या शिकार भी नहीं है, है ना। तो शिकार पर निर्भरता इनकी रहेगी कि इनकी निर्भरता खेतों पर रहेगी? खेती पर रहेगी। तो वैदिक सभ्यता के जब लोग बसेंगे तो छोटे छोटे खेत बनाएंगे, खेतों में अनाज उगाएंगे और वहीं अनाज उगाते हुए बसे रहेंगे, ठीक। अब चूंकि अनाज उगाने में नदी की जो भूमिका है वो बहुत ज्यादा है, है कि नहीं? नदी की भूमिका क्या है? पानी मिलना है। स्नान करना है तो कहाँ जाएंगे? नदी में। कुछ भी करना है कहाँ जाएंगे? नदी में। पीने का पानी कहाँ से आएगा? नदी से आएगा। जब सब कुछ नदियों पर ही निर्भरता है और नदी जब सूख जाएगी तो ये सब नहीं होगा, तो नदी सूखे ना, इस डर से शुरू करेंगे नदियों की पूजा। सारी पूजा जितनी भी हुई है जनजातीय संस्कृतियों में भी आप पढ़ेंगे कि जितनी भी पूजा शुरू हुई है वो सब टोटमवाद से शुरू हुई है। जितनी भी पूजा शुरू हुई है वो सब डर से हुई है। किससे? डर से पैदा हुई है। हम हमारा छूट न जाए या हमें नुकसान न हो जाए, यही दो डर होता है, यही डर होता है ना, समझ रहे हैं? रोड पे चल रहे हैं तो हमारा एक्सीडेंट ना हो जाए, हमारा कोई अपना प्रिय है वो हमसे अलग ना हो जाए, यही दो डर होते हैं। और इस दो डर के कारण सारी पूजाएं शुरू हुई हैं, ठीक। लड़के का महत्व ज्यादा है, लड़कियों का महत्व वैदिक संस्कृति में कम रहा है। लगभग सभी देश, सभी देशों में, सभी संस्कृतियों में लड़कों का महत्व ज्यादा रहा है, अलग अलग रीजन से, ठीक। हमारे यहाँ जो कल्चर बना है ना, कल्चर बना, उस कल्चर में दुर्भाग्य से लड़कियों को उतना इंपॉर्टेंट नहीं दिया गया जितना लड़कों को।
है ना। कुछ लिखा हमारे पूर्वजों ने और उन्होंने लिखा कि हमें जो जलाने का अधिकार होगा वो लड़के का होगा, और जलाने के बाद जो संपत्ति होगी वो संभालेगा कौन? लड़का संभालेगा, क्योंकि खेत में काम करने कौन जा सकता है? लड़का। शारीरिक रूप से मजबूत कौन है? ये मेरी मान्यता नहीं है, है ना, आज की बात ये नहीं है, ये उस समय की बात है, वो ऐसा हो रहा है। तो पूरा सत्ता, पूरी सत्ता कैसी बन जाएगी? पितृसत्तात्मक। लड़के के मतलब लड़के के ऊपर ही पूरी मालिकाना होगा, लड़के के ऊपर ही पूरी संपत्ति का दायित्व होगी, लड़के के ऊपर पूरी जिम्मेदारियां होगी, तो सत्ता कैसी? पितृसत्तात्मक। तो इस समाज की सत्ता कैसी हो जाएगी? पितृसत्तात्मक। इसमें पितृसत्तात्मक क्यों है ये आप बता पाएंगे, क्योंकि खेती करना है भाई, हाँ खेती करना है, और खेती करना लड़कियों के बस में तब संभवता ना, सॉरी संभवता ना रहा हो, ठीक, और रहा होता और बराबर के महत्व में, मतलब बराबरी के साथ लड़कियां भी काम कर सकती, ठीक, तो फिर करती। हल जोतना शायद उनके बस में ना रहा हो, खेत काटना हालांकि काटती रही हैं, ऐसा नहीं कि महिलाएं नहीं काटती रही हैं, रक्षा करना उनके बस में ना रहा हो, हा? इसलिए महत्व किसका हो गया? पुरुषों का। और पुरुषों का महत्व हो गया तो पितृसत्तात्मक सत्ता वैदिक समाज में आपको देखने को मिलेगी। फिर खेती करना, और खेती में पालतू पशुओं का बड़ा योगदान है। हाँ, पालतू पशुओं का वैदिक काल में गाय का इसलिए महत्व नहीं था कि गाय दूध देती है, या गाय इसलिए पूज्य है कि मतलब किसी ने लिखा कि गाय पूज्य है तो पूजने लगे। गाय बछड़ा देती है इसलिए महत्व था, ठीक, गाय बैल देती है इसलिए महत्व था। और बैलों का इस्तेमाल कहाँ होगा? खेती में, कृषि में। तो कृषि के लिए गाय क्या दे रही है? बैल। उस समय बछिया, बछिया समझते हैं ना, गाय की जो फीमेल बच्ची होती है उसको बछिया बोलते हैं हम लोग, तो उसका उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट किसका है? बछवा का, बछवा का, बछड़ा है ना, हमारे बघेली में बछवा बोलते हैं उसको, और आप लोग बछड़ा बोल रहे हैं हिंदी में, बछड़ा। तो बछड़े का महत्व है। बछड़ा इसीलिए कि खेतों में काम करेगा। तो देखो इधर बछड़े का महत्व है, उधर लड़के का महत्व है, बराबर महत्व है, दोनों बैल हैं, पावर से बाय पावर दोनों बैल हैं। हाँ, घर की रक्षा कौन करेगा? ये वाला बैल। <laughs> और खेतों की रक्षा कौन करेगा? ये वाला बैल। तो इधर भी पितृसत्तात्मक चल रहा है, उधर भी पितृसत्तात्मक चल रहा है। ये वैदिक काल है, ये वैदिक काल है। नारियों का महत्व है लेकिन इतना नहीं है कि वो उस दर्जे का महत्व। अब जब बैल का इतना महत्व है और वो गाय सिर्फ आ, बैल नहीं दे रही है, दूध दे रही है, घी दे रही है। अब समझिए उस समय पेट्रोल की खोज थी क्या? नहीं थी। सरसों से तेल निकाल सकते थे क्या? नहीं नहीं। सरसों को तेल निकालने की परंपरा इनके पास नहीं थी अभी, और जो थी जहां पे वो सब नष्ट हो चुकी है, इनके पास वो जानकारी अभी नहीं है, है ना। घानी बहुत बाद आई, तो ये घी से ही काम चलाएंगे पूरा। दीपक जलाएंगे तो किसका? घी। प्रकाश के लिए किसका इस्तेमाल करेंगे? घी से। और घी का ज्ञान संयोग बस हो गया होगा दूध से, कि दूध से दही बनाएंगे, घी बनाएंगे, ये ज्ञान हो गया। और इसीलिए वैदिक सभ्यता में घी पवित्र हो गया, गाय पवित्र हो गई, बैल पवित्र हो गया, और पुरुष पवित्र हो गया, महिला अपवित्र हो गई। महिला का महत्व कम हो गया, क्योंकि सारा दरोमदार जो है वो खेती पर है, कृषि पर है, पशुपालन पर है, इसीलिए पशुपालन हो गया, पशु को ज्यादा महत्व दिया जाने लगा। ठीक, तो जहां आप गांव देखें, जहां आप खेती देखें, जहां आप पशु देखें, पशुओं का महत्व देखें, तो दिमाग में ऑलरेडी कौन सी संस्कृति आ जाएगी? वैदिक संस्कृति। और इनके साथ एक चीज और जोड़ दीजिए, जिसका जिसका महत्व बढ़ेगा उसकी उसको खोने के भय से या नुकसान ना करे हमको, उसके लिए क्या शुरू कर देंगे? नतमस्तक होना शुरू कर देंगे, पूजा शुरू कर देंगे। ठीक, भारत एक ऐसा धर्म है, सॉरी, भारत एक ऐसा देश है जहां कोई भी धर्म आया उसकी पूजा परंपरा लगभग एक जैसे हो गई। ठीक, कोई ऐसा इस्लामिक देश नहीं है जहां अगरबत्तियां जलती हों, पर भारत ऐसा इस्लामिक देश है, मतलब सॉरी, भारत एक ऐसा देश है जहां मस्जिदों में भी अगरबत्तियां जलती हैं। भारत एक ऐसा देश है जहां चर्चों में भी मिठाइयां चढ़ती हैं और अगरबत्तियां जलाई जाती हैं। परंपरा हो गई, क्योंकि यहाँ की ऐसी परंपरा है, नतमस्तक करने की परंपरा है। मूर्ति पूजा कौन थे? हिंदू थे। लेकिन भारत में ऐसा कोई धर्म नहीं है जिनकी मूर्तियां अलग-अलग धर्मों के प्रवर्तकों की मूर्तियां ना बनी हो, सबकी बनी है। और नहीं भी मूर्ति बनी है तो भी माथा टेक रहे हैं। तो यहाँ की परंपरा ऐसी हो गई इसी कारण से कि जो भी यहाँ आएगा वो नतमस्तक हो ही जाएगा, उसको झुकना पड़ेगा अपने आका के सामने, चाहे वो आका कोई भी हो, कोई भी हो सकता है वो। क्यों? क्योंकि एक डर का जो कॉन्सेप्ट होता है कि कहीं हमको ये नुकसान ना पहुंचा दें, कहीं ये हमारा खो ना जाए। आपने देखा कि सारे व्रत महिलाएं करती हैं, और वो व्रत सारी महिलाएं जो करती हैं वो सब पुरुषों के लिए करती हैं। कोई व्रत बेटियों के लिए होता है क्या?
होता है अभी चल रहा है।
कौन सा? कौन सा?
मंगलवार
एक आठ हो कहीं अपवाद हो, अलग बात है। बेटियों के लिए कोई मां व्रत कर रही हो,
सर बेटों के लिए ज़रूर।
बेटों के लिए भरे पड़े हुए हैं, पतियों के लिए भरे पड़े हुए हैं, पर बेटियों के लिए कोई व्रत, महिलाओं के लिए कोई व्रत पुरुष कर रहे हो, ऐसा है क्या? महत्व ही नहीं है तो व्रत कैसे होगा? महत्व तो बेटे का है, तो व्रत भी किसके लिए होगा? बेटे के लिए होगा। क्यों व्रत भाई? कहीं इसको नुकसान न हो जाए, कहीं इसकी असमय मृत्यु ना आ जाए, इसीलिए व्रत ना, व्रत इसीलिए ना। पति के लिए जितने व्रत होते हैं तो इसलिए होते हैं कि दीर्घायु हो, है ना, जीवन भर मैं मर जाऊं पर ये जिंदा रहे।
ठीक, ऐसे ही होता है ना। वो क्यों? क्योंकि सत्ता हमारी ऐसी है, संयोग से ऐसा हुआ है। ठीक, यही वैदिक काल है। वैदिक काल में महिलाओं का महत्व उतना खराब नहीं है जितना उत्तर वैदिक में होता है, पर उतना अच्छा भी नहीं है कि आप कह सकें कि बराबरी का दर्जा था। ठीक, समाज ऐसा है। राजनीति क्या है? राजनीति अभी नगण्य है, बहुत ज्यादा नहीं है। ठीक, लेकिन कुछ लोग बने हैं, कुछ समूह बने हैं, सभा समिति जैसी संस्थाएं कुछ बनी हैं जो दूसरों को धार्मिक उपदेश देने के लिए, धार्मिक आयोजनों के लिए निर्देश देंगे। ठीक, धर्म अभी क्या है? पेड़ की पूजा करना। पेड़ क्यों? फल दे रहे हैं, है ना। पेड़ क्यों? फल दे रहे हैं। तुलसी की पूजा करेंगे, केला की पूजा करेंगे, हाँ, और बरगद की पूजा करेंगे, पीपल की पूजा करेंगे, नदी की पूजा करेंगे। कोई भी ऐसी नदी भारत में नहीं जिसकी पूजा ना होती हो। हुँ? हर नदी पूजा होती है। गांव में छोटी सी भी नदी है उसकी भी पूजा होती है। किसी मेले का आयोजन होता है उस दिन वहां पे, है कि नहीं? तो नदियों का महत्व होगा, खेत का महत्व होगा, पशुओं का महत्व होगा, वृक्षों का महत्व होगा, घी का महत्व होगा, दूध का महत्व होगा। यही सारे महत्व जहां हों और इनकी जहां पूजा की जाने लगे, वही वैदिक संस्कृति, वही सनातन संस्कृति। ठीक, मूर्ति अभी नहीं है। वैदिक काल में किसी की मूर्ति नहीं बनाई गई। मूर्ति कहाँ से मिलती है आपको? गुप्त काल से, पढ़े हुए है ना। तो ये वैदिक काल। वैदिक काल की सबसे जो खास बात है जिसके कारण इसका नाम मिला, वो है ये ग्रंथ वेदा, है कि नहीं? ये ग्रंथ, ये ग्रंथ एक नहीं है, कितने हैं? चार हैं। और उनमें से आप लोग ये सब पढ़े हैं, ये सब फैक्ट हुआ है ना। इनके रचयिताओं के नाम भी है, पर यह कहा जाता है कि वेद अपौरुषेय हैं। इसका थोड़ा सा मतलब समझ लीजिए, इसका क्या मतलब है? इसका पढ़े हैं ना ये कि वेद अपौरुषेय हैं, अर्थात किसी पुरुष ने, किसी व्यक्ति ने इनकी रचना नहीं की है, तो वो पुरुषों से बड़ा व्यक्ति कोई रहा होगा जिसने इनकी रचना की है। सारे धर्म ग्रंथों को यही बताया जाता है, दुर्भाग्य से या सौभाग्य से जो भी कहिए, कि ये अपौरुषेय है। ठीक, कुरान को किसी इंसान ने नहीं लिखा है, पैगंबर ने उतारा है। जो इतनी अच्छी बातें लिखी है वो पैगंबर ने उतारा है। बाइबिल को किसी इंसान ने नहीं लिखा है, उसको उतारा गया है। ऐसे ही वेदों में भी माना जाता है। हो सकता है कि यही सारी संकल्पना, चूंकि अभी ईसाइयत नहीं है संसार में जब वेद लिखे गए हैं, ईसाई धर्म नहीं है, ईसाई धर्म का उदय ही फर्स्ट एडी में होता है। अभी इस्लाम नहीं है, सिख नहीं है, जैन बौद्ध ये सब अभी नहीं है। जैन बौद्ध छठवीं बीसी में आएंगे, सिख चौदह सौ में आते हैं, है ना। इस्लाम 650 670 में आता है, ईसाई फर्स्ट एडी में आती है। अभी जितने धर्म हैं वो सब कैसे हैं? प्रकृतवादी धर्म हैं। कैसे धर्म है? यदि जनजातियां हैं तो किस किस में लगी हुई हैं? प्रकृति पूजा में लगी हैं। सारी जनजातियों में पूजा यदि किसी की की जाती है तो वो तीन चीजें हो सकती हैं, कोई वृक्ष होगा, कोई पशु होगा, ठीक है, या प्रकृति की कोई घटना भी हो सकती है।
जगह हो सकती है। क्लियर? जहां पे वो घटना घटित हुई रही हो। यही है। आप जनजातीय संस्कृति में पढ़ेंगे तो किसकी पूजा करते हैं? ज्यादातर जनजातियां या तो किसी पशु की पूजा करते हैं, या तो किसी वृक्ष की पूजा करते हैं, या तो किसी उस अलौकिक शक्ति की पूजा करते हैं जिनका उसको विश्वास है, किसी ने कह दिया होगा। ठीक, जैसे बहुत सारी जनजातियां महादेव की पूजा करती हैं, हाँ, मेघनाथ की पूजा करती हैं, कुछ जनजातियां दुर्योधन को मानती हैं, तो वो विश्वास है, उनको कहानी किसी ने बताया होगा। हाँ, हमारे इस संस्कृति में, वैदिक संस्कृति में अभी तक ना कोई राम है, ना कोई लक्ष्मण है, ना कोई कृष्ण है, अभी ये सब नहीं है। क्या है कहीं ऋग्वेद, सामवेद, यथुर, यजुर्वेद, अथर्ववेद, इनमें कहीं राम का नाम आया? नहीं आया, अभी है ही नहीं है। अभी इनमें सब में क्या है? देखो, पहले वेद लिखे गए, वेदों को समझाने के लिए, आसान बनाने के लिए ब्राह्मण ग्रंथ लिखे गए, इनको और आसान बनाने के लिए अरण्यक लिखे गए, इनको दार्शनिक बनाने के लिए उपनिषद लिखे गए। ऐसे हुआ ना, वेदों से बहुत सारी जो अलग अलग ज्ञान निकला उसको उपवेद कहे, है ना, जैसे आयुर्वेद एक उपवेद है। पर अभी कहीं भी वो धर्म नहीं है जिस धर्म को हम जानते हैं। ठीक, समझ में आ रही बात? तो कुल मिला के हम ये कहना चाह रहे हैं कि वैदिक काल में मूर्ति पूजा के कोई खास साक्ष्य नहीं है। साक्ष्य किसके हैं? प्रकृति पूजा के। किसके? प्रकृति पूजा के। और इसीलिए वैदिक संस्कृति जो है वो कैसी संस्कृति हो गई? प्रकृति पूजक संस्कृति हो गई। ठीक, अब बताइए, जहां वैदिक संस्कृति जन्म ले रही है वहां घास का मैदान है हरे रंग का, ठीक, और किसी को यदि पहचान बतानी हो कि मैं यहां पे खड़ा हूं तो झंडा हरा रखेंगे, झंडा ऐसा रखेंगे जो हरे रंग में आसानी से समझ में आ जाए। समझ पा रहे हैं? देखिए समझिएगा, ये हरा रंग है, ये हमारा घास का मैदान है और ये हमारा झंडा है। ठीक, ये झंडा ज्यादा समझ में आएगा कि हरे पर ही हरा चला देंगे, वो ज्यादा समझ में आएगा। समझे? ये तो अभी एग्जैक्ट हरा ये है, ये तो हरा लगा नहीं है इसका बैकग्राउंड, एग्जैक्ट हरा ये है जो घास का है, पेड़ों का है, वृक्षों का है। तो झंडा हमारा कैसा होगा? झंडा हमारा केसरिया या भगवा होगा। क्यों? झंडे का महत्व क्या है भाई? झंडे का महत्व ये है कि कोई यदि कहीं गया है दूर तो वो झंडा देख करके वहां पे पहुंच जाए, ठीक, या उस झंडे को देखकर लोगों को यह समझ में आ जाए कि जिसको मैं, जिस प्रकार से मैं हूं उसी प्रकार से ये भी कबीला है। कबीलाई संस्कृति थी ना, तो कबीले में अपना अपना झंडा होता है। अभी प्रयागराज आप लोग जाएंगे तो वहां कुछ समूह बटे हुए हैं, सबका अपना अपना एक झंडा है। उस झंडे के हिसाब से आप पहचान जाएंगे कि ये हमारे क्षेत्र का पंडा है। आई बात समझ में?
समझ पा रहे इस बात को, लिंक कर पा रहे हैं? तो कहने का मेरा मतलब ये है कि हमारे जो झंडे का रंग या हमारे, अब ये ये जो बाबा होंगे वैदिक पूजा पाठ कराने वाले, ये दो ही प्रकार के वस्त्र पहन सकते हैं, या तो भगवा या तो सफेद। कैसा? तो भगवा का हमारे यहाँ जितने संत हैं वो कैसा रंग पहनेंगे? कैसा? भगवा रंग पहनेंगे, क्योंकि हमारी संस्कृति हरे रंग में उत्पन्न हुई है। ठीक, इसके ठीक विपरीत इस्लाम में चले जाइए, बंजर सफेदी में उत्पन्न हुआ इस्लाम धर्म, जहां रेत के मैदान है, ठीक, प्लेन है वहां भी, दूर दूर तक कोई वृक्ष देखने को नहीं मिल रहा है, कोई हरियाली नहीं है, तो उनको पहचान बताना होगा। तो यदि वो एक बंजर जमीन पे उसी रंग का सफेद या भगवा झंडा, जिस रंग का रेत है उसी रंग का झंडा लगा देंगे, तो क्या पहचान इंगित हो पाएगी? क्या वो दूर से समझ में आ पाएगा? तो उनको वो झंडा रख, रखना होगा, वो कलर रखना होगा जो दूर से समझ में आए, देखो वहां हरियाली दिख रही है। इसलिए इस्लाम धर्म में क्या हुआ, हरे रंग का महत्व बढ़ गया। चादर चढ़ाएंगे हरी रंग की, ठीक है, झंडा होगा हरे रंग का। दूसरा कुछ स्पष्ट हो सकता है तो वो काला, दूर से, जैसे इधर सफेद है ना, जैसे यदि हरियाली में दूसरा कुछ यदि दिख सकता है तो सफेद दिख सकता है, ऐसे वहां दूसरा कुछ रंग दिख सकता। ये एक संकल्पना है जिसपे हम लोग विचार कर सकते हैं। तो सफेद की जगह पर वहां क्या दिखेगा? काला। इसीलिए आप पाएंगे कि दोनों संस्कृतियों में सब कुछ उल्टा है, दिशाएं भी उल्टी हैं, सब कुछ उल्टा एकदम, दोनों संस्कृतियों में एकदम उल्टा। हिंदू ठीक उल्टा है विपरीत किसके? इस्लाम के। क्यों? क्योंकि दोनों का पृष्ठभूमि, बैकग्राउंड, जगह जहां जन्म लेते हैं एकदम अलग है। एक हरियाली, एक रेगिस्तान है। तो जब बाय नेचर ही दोनों अलग है, प्रकृति के दृष्टि से ही अलग है, तो सारी चीजें कैसी होंगी? अलग होंगी। आई बात समझ में? तो ये एक रीजन था। आगे थोड़ा हम लोग बढ़ते हैं। देखो, वैदिक और ये हरे पे हरे हो रहा है, है ना, भगवा लेते हैं। हाँ, देखो, वैदिक और उत्तर वैदिक में थोड़ा सा इंटरवल है, और वो इंटरवल क्या है? किस दृष्टि से अंतर है वैदिक और उत्तर वैदिक काल में? आ ऋग्वैदिक तो ठीक है, है ना, समय अलग, समय तो ठीक है, तो हम सारे एक साथ इसको वैदिक ही क्यों नहीं कह देते, उत्तर वैदिक क्यों लाते हैं? देखो 1500 बीसी और ये 1000 बीसी, इसमें केवल लिखा गया ऋग्वेद, बाकी के तीन वेद इस काल में लिखे गए। ठीक, एक बात, यहां शुद्ध कठिन संस्कृत इस्तेमाल हुई भाषा के रूप में। भाषा की यदि बात करें, लोग जो बोलते थे, बोलने वाली बात मैं कभी हिंदी की क्लास लूंगा तो उसमें समझाऊंगा कि इंसान में वोकल सिस्टम कैसे डेवलप हुआ, क्यों बोलना सीख गए हम, और बाकी के जानवर कैसे बोलना नहीं सीख पाए। ये एक अलग कहानी है, यहाँ पे नहीं शामिल कर रहा हूं। संस्कृत बोले, और ये संस्कृत वैदिक संस्कृति, वैदिक संस्कृत ना कि संस्कृति, क्या कहलाएगी?
यहां थोड़ा संस्कृत आसान हो जाती है और उसको बोलते हैं लौकिक संस्कृत। कैसी संस्कृत? लौकिक मतलब लोगों की आम बोलचाल की भाषा। जैसे हिंदी हम लोग यदि शुद्ध मानक बोले तो थोड़ा कठिन होगी, जैसे आम बोलचाल में जो बोलते हैं थोड़ा सरल है, ऐसा समझ लीजिए, ठीक। अंतर कहाँ हुआ? अंतर ये हुआ कि जो वैदिक काल में मूल्य बनाए गए थे कुछ, वो मूल्य यहां तक आते आते थोड़ा सा विकृत हो गए, ठीक। प्रकृति पूजा बनाया गया था तो प्रकृति के आगे बहुत सारे और भी चीजों की पूजा की जाने लगी, ठीक। महिलाओं की स्थिति थोड़ा ठीक थी तो आकर के थोड़ा और गड़बड़ हो गई, है ना। तो वैदिक का थोड़ा सा विकृत रूप देखने को मिलता है किसमें? उत्तर वैदिक में। यहां जितनी वेद में बातें लिखी गई वो प्रकृति पूजक थी, ठीक है। टोटमवाद से ग्रसित थी, मतलब टोटमवाद था, जैसे इंद्र वगैरह की पूजा टोटमवाद का संकल्पना है कि वर्षा का कर, कराने वाले है ना, अग्नि की पूजा, ये था। यहां आकर के इसी का विकृत रूप ला करके इसमें कर्मकांड शामिल हो गया। क्या? कर्मकांड, ठीक है। एक अपना जो वेद है वो कर्मकांड पर ही आधारित है। कौन सा? यजुर्वेद। यजुर्वेद यज्ञों पर आधारित, अथर्ववेद कर्मकांड पर आधारित, अथर्ववेद, ठीक। तो कर्मकांड पर आधारित है, तो कर्मकांड को बढ़ावा मिल गया। जब कर्मकांड को बढ़ावा मिलता है तो समाज में विकृति आती है। तो ये आकृति जो यहाँ खींची गई थी वैदिक काल में, वो किसमें हो गई? विकृति में। मतलब यहाँ पे पशु बलि बढ़ गया, पशुओं की हत्या होने लगी। जो पशुओं का महत्व बताया गया था उसकी थोड़ा सा लोग उस पर टोटम पे विश्वास करने लगे और उसके कारण पशुओं की हत्या होने लगी, पशु बलि होने लगी, बहुत सारी विकृतियां आई। समाज में नारियों की स्थिति गिरी, ठीक। तो समाज अर्थव्यवस्था के और भी डायमेंशन खुले, समाज अर्थव्यवस्था राजनीति सब में थोड़ा बहुत क्या आएगा, अंतर आएगा। कुछ चालाक लोग पैदा होंगे जो शासन करना चाहेंगे दूसरे पर, बल के आश्रय पर, है ना, बल के आधार पर, उस वर्ग का उदय होगा, ठीक है। ये काल कहां से? 1000 बीसी से सीधा सीधा लोग 600 बीसी तक ले लेते हैं, ठीक। लेकिन बीच में एक 800 बीसी का काल भी है और वो उत्तर वैदिक काल की अभिव्यंजना है या प्रकटीकरण है। 800 बीसी का काल महाकाव्य काल कहलाता है। क्या? महाकाव्य काल। महाकाव्य काल जो है ये वही काल है जिसमें माना जाता है कि महाभारत और रामायण जैसे ग्रंथ लिखे गए। रामायण वो वाला, तुलसीदास वाला नहीं, रामायण वाला, वाल्मीकि वाला, है ना, लिखे गए। तो ये महाकाव्य काल है, महाकाव्यों की रचना हुई, महाभारत की काल की घटना है ये, महाभारत की। और आप समझ सकते हैं कि समाज इतना डेवलप हो गया है इस काल में कि महाभारत जैसी घटनाएं घटित हो सकती हैं। और महाभारत में जो अस्त्र शस्त्र सब इस्तेमाल हो रहे हैं वो सब बने हैं। महाभारत का जैसा समाज है वो ऐसा समाज हो चुका है। समाज में केवल सच्चाई सच्चाई नहीं है बल्कि अब बुराई भी है। कंस और दुर्योधन जैसे लोग भी समाज में हैं और वो एक कहानी है, ऐसी कई कहानियां हो सकती हैं। और घटना के काल तो ये हो गया, स्थान क्या है?
वही भारत, सेंट्रल इंडिया का दिल्ली, है ना, हरियाणा, है ना, पानीपत, अरे क्या नाम है, मेरठ, मेरठ वाली जगह, वो जगह इस काल की है, है ना, सारे वहीं। इसके बाद आपका 600 बीसी आता है। तो 600 बीसी की कहानी क्या है? 600 बीसी की दो कहानियां हैं। एक तो बौद्ध और जैन इसी काल के हैं, है ना, ये प्रतिक्रिया के तौर पर जन्मे दो धर्म हैं, ठीक। और दूसरा महाजनपदों का उदय, महाजनपदों का उदय। देखो, सबसे पहला एक इंसान अकेला रहा होगा, फिर उसने बनाया होगा समूह, समूहों को कहते हैं कबीला, कबीले का बड़ा रूप बनता है जन, जन से बड़ा रूप बनता है जनपद, और जनपद जब कई मिलकर हो जाते हैं तो उसको कहते हैं क्या, महाजनपद। ठीक है, महाजनपद से फिर प्रांत, प्रांत से फिर राज्य, है ना, राष्ट्र, ऐसी संकल्पनाएं जन्मी। ठीक है, अभी साम्राज्य नहीं है कहीं, अभी क्या है, केवल महाजनपद है। तो 600 बीसी काल में ये राजनीतिक है। कैसा है ये? इंसान ने राजनीति इतने स्तर पर सीख ली है कि वो शासन की इकाइयां बनाना शुरू कर दिया है, है ना, मतलब कबीले से निकल के जन, जनपद और महाजनपद तक पहुंच चुका है। ठीक, कबीला वो आदिम समूह है जहां के लोग ज्यादा क्षेत्रों पे शासन करना नहीं जानते, इकट्ठा रह करके सिर्फ अपना जीवन यापन करना जानते हैं। ठीक, जैसे मान लीजिए एक ग्रुप आपका कहीं जंगल पे चला जाए और आपसी सहयोग से वो सारी जरूरतें पूरा करते हुए जंगल पे रहे तो वो एक कबीला कहलाएगा। फिर उस कबीले का कई क्षेत्रों पर नियंत्रण हो जाए तो वो क्या कहलाएगा, पूरा जन। और जन का कई क्षेत्रों पर नियंत्रण हो जाए तो जनपद। और जनपद जब एक जनपद कोई बड़ा हो जाए तो उसको, मतलब उसमें कई जन, जनपद शामिल हो जाए तो उसको महाजनपद। तो 16 महाजनपदों का उदय मध्य प्रदेश में कितने? दो। मध्य प्रदेश में कितने? दो। तो सो आ चेरी, हाँ ठीक। बौद्ध और जैन ये धार्मिक रूप से जो उत्तर वैदिक काल में विकृति उत्पन्न हुई थी, समझ पा रहे हैं, उत्तर वैदिक काल में जो धार्मिक विकृति उत्पन्न हुई थी उसको ठीक करने के लिए ये दो धर्म आए, है ना। दो महापुरुष यहाँ पे खड़े हुए, महात्मा बुद्ध और महावीर स्वामी। इन्होंने कहा अलग अलग तरीके से, दोनों का तरीका अलग है। यदि दोनों का तरीका अलग ना होता तो फिर दो की जरूरत ना पड़ती, एक दूसरे के अनुयायी हो जाते, क्योंकि समय लगभग एक जैसा है, एक काल है। ठीक, ऐसा नहीं है कि आ, एक खत्म हो गया फिर दूसरे आए, लगभग एक साथ चल रहे हैं। ठीक है, तो महात्मा बुद्ध ने कहा कि मैं पूरी वैदिक व्यवस्था को अस्वीकार करता हूं, जिस प्रकार से आप लोग का जीवन तरीका है वो ठीक नहीं। उनका मानना था कि जितना आपने भेदभाव उत्पन्न किया है महिला पुरुष के बीच, जितना आपने चार वर्ण बनाए हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, है ना, और उनके देखो वैदिक काल में ये बनाया गया वर्ण व्यवस्था, और उस वर्ण व्यवस्था का विकृति कहाँ हो गया? उत्तर वैदिक काल में। ठीक, वैदिक काल में बनाया गया था, भाई सो क्या है करो यार, वैदिक काल में बनाया गया था किसके लिए? कर्म के आधार पर काम बांट दिया गया, वही वर्ण व्यवस्था हो गया। उत्तर वैदिक काल में वो कर्म आधारित ना होकर के क्या हो गया? जन्म आधारित हो गया। ब्राह्मण का लड़का ब्राह्मण ही होगा, चाहे ज्ञान हो या ना हो। क्षत्रिय का लड़का क्षत्रिय होगा, ज्ञान हो या ना हो। शूद्र अभिशप्त है इसलिए कि वो शूद्र का लड़का है। आई बात समझ में? उसको ब्राह्मण बनने का अधिकार नहीं रहा। पर वैदिक काल में जब बनाया गया था तो ऐसा नहीं था, उत्तर वैदिक काल में ऐसा हो गया। तो उन्होंने समाज में क्या हुआ? समाज में असमानता, भेदभाव, महिलाओं के प्रति लिंगगत भेदभाव, ठीक है, पशु बलि, है ना, बलि जो है, और कर्मकांड का इतना बोलबाला हुआ कि समाज में होने लगी हिंसाएं। इन्हीं हिंसा को सुधारने के लिए, है ना, ये दो लोग आए और ये बोले कि हमारा मेन मकसद है कि समाज में हिंसा ना हो। तो इन्होंने कहा अहिंसा परमो धर्म, ये अहिंसा की ओर मुड़ गए। ठीक, इन्होंने कहा कि समाज में इतनी क्रूरता है, ये क्रूरता चाहे वो इंसान के प्रति हो चाहे वो पशुओं के प्रति हो, वो नहीं होनी चाहिए। तो इन्होंने क्रूरता को समाप्त करने के चक्कर में इनका जो सबसे बड़ा गुण निकल कर आया वो हो गया करुणा। क्या? करुणा, करुणामयी बुद्ध सुने होंगे, है ना। करुणा, करुणा का मतलब होता है दया, दया। ठीक, तो इनके धर्म में सबसे बड़ी चीज क्या हो गई? सभी प्राणियों के प्रति दया का भाव। ठीक, तो बुद्ध ने खंडन किया पूरे कर्मकांड का। बुद्ध ने उस वैदिक व्यवस्था, बुद्ध और महावीर ने उस वैदिक व्यवस्था का खंडन किया जिस वैदिक व्यवस्था के कारण समाज में विकृति उत्पन्न हुई, जिस वैदिक व्यवस्था के कारण समाज में, समाज विभिन्न भागों में बटा। ठीक, इनका मन खुद ही नहीं लग रहा था उस समाज में। एक राजा के बेटे थे, आप लोग जानते ही होंगे, हाँ, राजा के बेटे थे शुद्धोदन। उनके पिता ने सारी सुविधाएं उनको उपलब्ध करा दी। जब ये भविष्यवाणी की गई थी कि ये या तो बड़ा सन्यासी बनेगा राजपाट छोड़ करके, तब उन्होंने राजपाट में मन लगाने के लिए सारी सुविधाएं उनको उपलब्ध करा दी। एक इंसान के लिए जितनी अच्छी भोग विलास के साधन हो सकते हैं सब उनके पिता ने उपलब्ध कराया। हाँ, उसके बाद भी उनका मन नहीं लगा। उन्होंने कहा मुझे नगर देखना है, और नगर भ्रमण में गए तो चार दृश्य उनके आप लोग पढ़े होंगे, चार आर्य सत्य में। तो वो मन उनका जो है वो बदल गया और वो चले गए घर छोड़ के। आप लोग का कभी ऐसा मन नहीं करता? अच्छी बात है, ठीक, कि घर छोड़ के चले जाएं, बुद्ध बन जाएं।
नहीं करता? इसका मतलब घोर बिलासी हैं आप लोग, ठीक है। जब इतनी बड़ी जिंदगी में एक बार भी मन ना किया हो कि संसार ठीक नहीं है, तो इसका मतलब भौतिकवादी है, वो है ही नहीं, वो वाला तत्व ही नहीं है। नहीं तो एक आध बार तो लगना चाहिए, जाए ना जाए अलग बात है। मेरा एक छात्र था, वो चला गया, उसका मन लगा था, हिंदी साहित्य का छात्र था, UPSC पढ़ रहा था, बीच में तैयारी छोड़ करके वो कमंडल उठाया और घर से भाग गया। अभी छह महीने एक साल की पहले की घटना है। चला गया काशी, ब्राह्मण था तो काशी गया, है ना, और ब्राह्मण ना होता, बौद्ध वाला होता तो बोध गया जाता, तो काशी चला गया। काशी गंगा किनारे गंगा घाट पे बैठ करके कई दिनों तक तपस्या की। घर वालों ने कंप्लेन करी पुलिस में, तो पुलिस वाले ढूंढते ढूंढते बेचारे को पकड़ के लाए, फिर घर में कर दिए। तो <laughs> कहने का मेरा मतलब ये है कि भागने भी नहीं देते घर वाले। उस समय पुलिस नहीं थी, नहीं यशोधरा गौतम बुद्ध को पकड़वा के लाती घर में। उस समय महिलाएं इतनी सक्षम नहीं थी, कहाँ जा रहे हो, कहाँ चल दिए आधी रात को, चले कैसे आए तुम लड़के को छोड़ करके, हुँ? तुमको बोली थी सुबह के पहले नहीं उठना, तुम उठ कैसे? <laughs> यही सारे सवाल होते हैं गौतम बुद्ध से, और गौतम बुद्ध बुद्ध ना बन पाते, सिद्धार्थ बन के ही रह जाते। तो कहानी यहाँ पे ट्विस्ट लेती है। बुद्ध का ये जो 600 बीसी पे जो आप अलग पढ़ते हैं, वो अलग हुआ है इसलिए पढ़ते हैं, इंटरवल है। यहाँ से कहानी में क्या आता है, एक नया मोड़ आता है, और वो नया मोड़ बुद्ध के काल तक फलता फूलता है, मौर्य काल में और फलता फूलता है। शासक के क्षेत्र देखो, यहाँ अभी धर्म अलग है, शासन अलग है, लेकिन आगे चल करके दोनों मिक्स होते हैं, ठीक है। मिक्स का मतलब यह है कि जो शासक होगा वो भी धर्म का प्रचार प्रसार कराएगा। ये था आपका महाजनपद। इनको आप डिटेल से थोड़ा पढ़िएगा, हमारा अभी ये पढ़ाना मकसद नहीं, इसलिए नहीं पढ़ा रहे हैं यहाँ पे। तो उत्तर वैदिक हुआ, महाजनपद काल आया, महाजनपद काल के बाद बौद्ध, है ना। अब सोचने की बात यह है कि इन संतों का, इन महापुरुषों का उदय किस लिए होता है। समाज में जब कोई विकृति आएगी तो कोई ना कोई महापुरुष खड़ा होगा, और महापुरुष खड़ा नहीं होता, खड़ा वो एक सामान्य व्यक्ति होता है, महापुरुष वो बाद में बनता है, जन्म से कोई महापुरुष नहीं होता है ना। अब विकृति देख करके भी यदि आंख बंद करके सो रहे हों और सोचे कि महापुरुष बन जाए तो महापुरुष बनेंगे क्या? नहीं बनेंगे। विकृति के विरोध में खड़ा होना पड़ता है, है ना। अंगुलीमाल जैसे डाकुओं से भी सामना करना पड़ता है। अंगुलीमाल तो एक नमूना मात्र है। सोचिए जिस दिन ये पूरे ब्राह्मणों के व्यवस्था के खिलाफ खड़े हुए होंगे, क्या दशा हुई होगी समाज में। और आप लोगों ने कुछ सीरियलों के माध्यम से देखा भी होगा कि जब ये ब्राह्मण के विरुद्ध जा करके कुछ बोलना शुरू हुए होंगे कि क्या ये गंगा नहाने जाते हुए इस गंगा से थोड़ी ना पाप धुलता है, यदि नदी पाप धुल सकती तो सब पाप करते और नदी में नहा के शुद्ध हो जाते। हाँ, तो इन्होंने जब कहा होगा कि कट सकते संचित पाप नहीं गंगा यमुना के पानी से, है ना, ऐसा कुछ एक लाइन है किसी बड़े महाकवि की, धुल सकते मल के, मन के मैल नहीं गंगा यमुना के पानी से, और कट सकते संचित पाप नहीं कवि कल्पित काव्य कहानी से। तो ये जब इन्होंने कहा होगा उस पुजारी के सामने जो आज तक वैदिक व्यवस्था को मानते चला आया है, तो क्या इनको जीने दिया गया होगा सुकून से? नहीं जीने दिया गया होगा, जाहिर सी बात है। जिनको समझ में आया वो बुद्ध के अनुयायी हो गए, जिनको नहीं समझ में आया वो विरोधी हो गए, तो बहुत सारा विरोध का सामना करना पड़ा। यही हाल महावीर की थी। महावीर ने अपने ही पैरों पे खुद ही कुल्हाड़ी मारी थी, लोगों को ये उपदेश करके कि हम अहिंसक हैं, और अहिंसा इस लेवल पर कि आप सांस के थ्रू भी किसी जीव को नहीं मार सकते। ठीक, तो जो महावीर के कट्टर अनुयायी होंगे वो मास्क लगाए रहेंगे दिन भर, सामने से चलेंगे तो वो बुहारते रहेंगे, को, कोई कीट है ना, चींटी वगैरह पैर में दब के मन, इतना तगड़ा अहिंसा कि उन्होंने खेती करना बंद कर दिया उनके अनुयायियों ने, कि खेती पे कोई जीव कट ना जाए खेती करते समय। काटना, मारना, चीरना, फाड़ना, ये शब्द जैन धर्म में निषेध है। हाँ, बोलेंगे भी तो ऐसा कोई शब्द बचा, बचा ये संकल्पना की बात कर रहा हूं, व्यवहार में आज क्या है उसकी बात नहीं कर रहा हूं, ठीक, कि ऐसा कोई शब्द ना आने पाए जो काट, मार, धाड़ ऐसे कुछ शब्द हों। तो इतना हिंसा हो गया, और इतना हिंसा हो गया इसी कारण जैन धर्म उतना नहीं फला फूला जितना हिंदुत्व या बौद्ध या दूसरे धर्म फले फूले, है ना, अल्पसंख्यक हो गए। तो इन दोनों की कहानी इनके विरुद्ध है, वैदिक व्यवस्था के विरुद्ध है। अलग ये भी है कि ये ईश्वर पर आस्था रखते हैं और बौद्ध जो है तो किसी कल्पित ईश्वर पर आस्था नहीं रखते हैं। तो जैन धर्म जहां ईश्वरवादी हुआ, वहीं बौद्ध धर्म जो हुआ वो अनिश्वरवादी हुआ। ठीक, ये आत्मा की अमरता पर आस्था रखते हैं और पुनर्जन्म को मानते हैं, लेकिन बौद्ध धर्म में आत्मा एक कल्पना है, आत्मा पर कोई भार नहीं रखते हैं, है ना, और पुनर्जन्म को उस रूप में नहीं मानते हैं जिस रूप में वैदिक व्यवस्था में माना गया। ठीक, माना जाता है बौद्ध धर्म में पुनर्जन्म, लेकिन वो ऐसे जैसे कि पिता से संतान आई तो संतान ही पुनर्जन्म है। एक दीपक से दूसरा दीपक जला तो दूसरे दीपक में जो लव है वो पहले दीपक की है, तो पहले दीपक का ही नया रूप है, इस रूप में मानते हैं। ठीक है, आत्मा किसी शरीर में जाके दूसरा जन्म लेती है ऐसा बौद्ध नहीं मानते हैं। ठीक है, नेचर अलग अलग है। तो ये हुआ जैन बौद्ध महाजनपद। फिर क्या होता है, मगध जनपद का उत्कर्ष। एक महाजनपद होता है मगध, है ना, और वही मगध महाजनपद जो होता है उसका उत्कर्ष हो जाता है साम्राज्य के रूप में, और वो जनपद ना होकर के अब क्या हो जाएगा, मतलब इंसान ने इतना सीख लिया है कि बहुत सारे लोगों को एक साथ कंट्रोल किया जा सकता है। साम्राज्य का मतलब क्या? अब जितने भी जनपद हो गए वो सब किसके अंतर्गत आएंगे? मगध के अंतर्गत आएंगे। मतलब मगध के लोगों ने ये क्षमता डेवलप कर ली है कि बाकी प्रशासन कर सकते हैं। तो मगध का ही उत्कर्ष क्यों हुआ, ये भी पढ़ने का एक विषय होता है। बाकी भी तो जनपद थे, अवंती क्यों साम्राज्य नहीं बन गया, चेदी क्यों साम्राज्य नहीं बन गया, वत्स साम्राज्य नहीं बन गया, कंबोज नहीं बन गया साम्राज्य, सिर्फ मगध ही साम्राज्य क्यों बना और मगध पर ही सम्राट क्यों होने लगे? यदि भारत का उस समय मतलब क्या है, उस समय भारत का मतलब है मगध साम्राज्य की गद्दी पा जाना, मतलब भारत पे शासन हो गया, यही मतलब है। और ये मगध कहाँ है? क्षेत्र। अब ये तो घटना हुई कि मगध साम्राज्य का उत्कर्ष एक घटना हो गई, इसका स्थान क्या है? मगध। मगध कहाँ? बिहार में, किसी नदी के किनारे ही होगा, और वो नदी गंगा, गंगा नदी है, है ना। पाटलिपुत्र इसकी राजधानी गंगा नदी के किनारे, ठीक। तो नदी के किनारे ही बसा। अब इसमें शामिल लोग कौन? तो वो शामिल लोग होंगे जो मगध के शासक रहे होंगे। मगध का अब आप एक व्यक्ति को ढूंढ सकते हैं, मगध जैसे सोलह जनपदों का जो शासक है वो आप ढूंढ सकते हैं। तो मगध एक जनपद था, महाजनपद था, तो उसका जो शासक था वो ढूंढ सकते हैं आप, ठीक। और वही जब साम्राज्य बनेगा तो साम्राज्य का एक ही राजा होगा, तो अब आपको एक व्यक्ति मिल जाएगा। तो पहला राजा कौन यहाँ का? मगध साम्राज्य का जब उत्कर्ष होता है तो पहला वंश कौन आसीन होता है यहाँ पे? हर्यक वंश, ठीक। तो हर्यक वंश का पहला शासक बिंबिसार। तो अब आपको समूह नहीं मिल रहा है, अब आपको क्या मिल रहा है? आपको कबीला नहीं मिल रहा है, अब आपको एक व्यक्ति मिल जाएगा कि मगध साम्राज्य का संस्थापक ये था, और उस साम्राज्य के अंतर्गत पहला जो वंश था वो था क्या? हर्यक वंश। और हर्यक वंश का जो पहला शासक वो बिंबिसार। अब आपको मिल जाएगा, फिर उसके बाद के शासक मिल जाएंगे, तो एक एक व्यक्ति मिल जाएगा और उनका काल मिल जाएगा। यही इतिहास का चक्र है, ठीक। तो मगध जनपद आपको पढ़ना होता है। मगध समाप्त होता है, मगध में कई वंश है ना, बहुत सारे वंश चलते हैं, ठीक। ये कहानी कहां तक चलेगी? नंद वंश, मौर्य समाप्त होता है, नंद सॉरी नंद होता है, फिर मौर्य आता है, फिर शुंग आते हैं, शुंग तक लगभग चलेगा उसी रूप से। फिर धीरे धीरे और भी क्षेत्र डेवलप हो जाते हैं, जैसे मगध डेवलप हुआ। दक्षिण भारत में भी बहुत सारे शासक इसी प्रकार से छोटा छोटा नाम अलग होगा, नाम अलग होगा, पर काम वही हो रहा होगा जो मगध में हो रहा है, है ना। तो दक्षिण भारत यदि आप पूरा उत्तर से दक्षिण तक देखेंगे तो यहाँ भी आप देखेंगे कि बहुत सारे वंश जो है कुछ यहाँ, कुछ यहाँ, कुछ यहाँ शासन कर रहे हैं, ठीक है। हाँ, और पश्चिमोत्तर भारत में भी देखेंगे, और ये पूर्वोत्तर सॉरी ये पूर्वी भारत है। पूर्वी भारत जो मगध का शासक होता था वो उसका शासक यहाँ तक हो सकता था, यहाँ का शासक हो सकता था, है ना। जैसे मगध के अंतर्गत ही मौर्य वंश का शासक जब आता है तो मौर्य वंश का शासक पूरे दक्षिण भारत में यहाँ से लेकर के यहाँ से लेकर के यहाँ तक फैलाया जाता है।
ठीक, तो अलग अलग शासक वंशों का, अलग अलग शासक का एक शासन क्षेत्र होगा, उसको आप मैप से देख लीजिए। ठीक, फिर क्या होता है, शुंग वंश आते आते कौन सी शताब्दी लग जाएगी, कौन सा काल होगा शुंग वंश का? फर्स्ट एडी, फर्स्ट एडी का यहां तक फर्स्ट एडी होगा। उसके बाद फर्स्ट एडी के बाद क्या शुरू होता है, इसी में शुरू होता है गुप्त काल, है ना, गुप्त काल शुरू हो जाता है। तो गुप्त काल चलेगा चलेगा। इधर हर्ष का शासन इसी समय चलेगा। दक्षिण भारत में बहुत सारे वंश होंगे, अभी चल रहे होंगे, है ना, जैसे विजयनगर साम्राज्य, विजयनगर तो खैर बाद में आता है, सातवाहन चल रहा होगा, है ना, सातवाहन शासक इधर होंगे, सातवाहनों की कई शाखाएं फैली हुई होंगी। तो दक्षिण में सातवाहन शासन कर रहे हैं, उधर जो है तो आपका गुप्त शासक शासन कर रहे हैं। तो पूरे भारत में कई ऐसे छोटे छोटे शासक होंगे। शासक कैसे बने? कबीले से, कबीले से ही छोटे छोटे कुछ डेवलप हो गए तो साम्राज्य तक, नहीं डेवलप हो गए तो जन जनपद तक ही सीमित रह गए। हाँ, और ये सब भारत में पहली शताब्दी से लेकर के एडी से में छठी एडी तक, सातवीं एडी तक भारतीयों के द्वारा चलता रहा, कोई दिक्कत नहीं है। गुप्त गुप्त काल जो है वो आपका 650-700 तक भी चल रहा है कहीं अलग अलग। उत्तर उत्तरवर्ती गुप्त शासक रा, रामगुप्त, भानुगुप्त जैसे शासक जो है वो बाद में शासन कर रहे हैं, है ना, 650 670 तक शासन चल रहा है गुप्त का। फिर इसी में जैसे आपका 650 750 आएगा तो एक नया तत्व जुड़ेगा। अभी भारत में कुछ ऐसा नया नहीं हो रहा है, सब सब चल रहा जो है वो पुराना ही है। आपस के शासक एक दूसरे से लड़ करके शासन छीन रहे हैं, ठीक। सांस्कृतिक तौर पर सब एक ही जैसे हैं, मतलब सब प्रकृति पूजक है, मूर्ति पूजक है। मूर्ति पूजा गुप्त काल में आ जाती है, मंदिर गुप्त काल में बनना शुरू हो जाते हैं। स्पष्ट मंदिर और मूर्ति का जो पूजन है वो पहली बार गुप्त काल में चलता है, वो होता है। गुप्त काल में बहुत सारे शंकर विवाह होते हैं। शंकर विवाह का मतलब समझते हैं ना, अंतरजाति विवाह, अंतरजाति विवाह होते हैं। इसके पहले अंतरजाति विवाह नहीं है समाज में। अंतरजाति विवाह गुप्त काल की डिमांड थी या गुप्त काल में जन्मे। गुप्त काल में देखो, वैदिक काल में पूजा पाठ धर्म सबसे पहले स्थान पर रहा, ब्राह्मण का महत्व था। उत्तर वैदिक काल से लेके अब तक क्षत्रिय का ज्यादा महत्व रहा, लेकिन गुप्त काल में वैश्यों का ज्यादा महत्व रहा, ठीक। तो जितने गुप्ताज हैं, गुप्ता ब्रदर्स, केसरवानी गुप्ताज ब्रदर्स जितने भी हैं, वो सब गुप्त काल के ही है ना। इसमें व्यवसाय महत्वपूर्ण है, और जहां व्यवसाय महत्वपूर्ण होता है वहां धर्म पीछे होता है। आई बात समझ में? धर्म कहाँ चला जाता है? बैकग्राउंड में चला जाता है। आप एक दुकान खोलेंगे तो क्या किसी एक धर्म विशेष के लिए खोलेंगे कि आप चाहेंगे कि हर धर्म के लोग आए?
तो कोई धार्मिक पहचान फ्रंट में नहीं रखेंगे। वो मान्यताएँ जिसमें यह माना जाता था कि नदी पार करना अशुभ है, लेकिन सामान लेने यदि नदी पार करके ही जाना है तो आप ऐसी मान्यता नहीं अपनाएँगे। तो उस समय जो सरल सहज धर्म होगा वो आप अपना लेंगे। तो इसी का, इसी लिए गुप्त काल में अधिकांश शासकों ने या अधिकांश लोगों ने वो बौद्ध धर्म अपनाया जो सहज सरल हो सकता था। ठीक, सहज सरल है ना। अब हर बार नहा के ही भगवान को छूना हो या प्रार्थना करना हो, ऐसा संभव नहीं व्यवसायियों के लिए। तो व्यवसाय आधारित समाज रहता है पूरा गुप्त काल, और इस काल में लोग व्यवसाय के वास्ते बाहर जाते हैं। ठीक, समाज जब धर्म कमजोर होगा, धार्मिक पकड़ कमजोर होगी, तो फिर विवाह अंतरजाति अंतरधार्मिक भी हो सकते हैं। अब चूँकि भारत में उस समय दूसरा विवाह है, मतलब दूसरा धर्म है नहीं, तो विवाह चूँकि बौद्ध धर्म है, जैन धर्म है, तो वो सब हिंदुत्व से ही उत्पन्न हुए हैं, अलग से कोई धर्म है नहीं वो, ठीक, उसी की एक शाखा के तौर पर आप मान सकते हैं। तो इस समय जो गुप्त काल में ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र के जो विवाह है, अनुलोम और प्रतिलोम विवाह जो होता है वो शुरू हुआ, जिसके कारण जातियाँ बहुत सारी उत्पन्न हुई। तो आज भारत में जो आपको इतनी ज्यादा जातियाँ देखने को मिलती है वो सब गुप्त काल की देन है। वर्ण से जाति, वर्ण से जाति, वर्ण क्या है? चार, और जातियाँ कितनी? असंख्य। हाँ, तो अब जैसे ब्राह्मण और क्षत्रिय की जो संकर जाति उत्पन्न होगी, हो सकता है कि वो दूसरा काम कर रही हो, ब्राह्मण और वैश्य की जो जाति उत्पन्न होगी वो अलग काम कर रही होगी। तो कहने का मेरा मतलब ये है कि गुप्त काल में, गुप्त काल में जो आ, समाज बना, उस समाज में एक नया तत्व आया, वो था संकर जातियों का उत्पन्न, और बहुत सारी जातियाँ गुप्त काल में बनी। ठीक, धर्म क्या था? कमजोर था। धार्मिक पकड़ क्या थी? कमजोर थी। धार्मिक धार्मिक पकड़ जहाँ व्यवसाय होगा वहाँ कमजोर होना ही है, और ऐसा गुप्त काल में हुआ भी। 750 से एक नई घटना शुरू होती है आपके भारत में, और वो घटना होती है क्या? इस्लाम का आगमन। इसीलिए आपका मध्यकाल शुरू होता है कहाँ से? 750 एडी से। कहाँ से? 750 एडी से। पहली बार भारत में कोई इस्लामिक व्यक्ति आता है, ठीक, जो अभी तक जो भारत में चल रहा था उसका ठीक विपरीत है धार्मिक दृष्टिकोण से। तो 750 एक इंटरवल आता है आपके इतिहास में जहाँ से एक नया तत्व प्रवेश लेगा इस्लामिक। तो जहाँ आप एक राष्ट्रवाद पढ़ेंगे, जहाँ आप गंगा जामुनी तहजीब पढ़ते हैं, वहाँ 750 से पढ़ा जाता है। क्या भारत में कुछ नया परिवर्तन होगा और वो परिवर्तन क्या होगा, ये यहाँ से शुरू होता है। तो प्राचीन की कहानी इतनी थी। कल हम लोग मध्य की कहानी, कल संडे है नहीं लगती ना क्लास, मध्य की कहानी हम लोग मंडे को देख लेंगे और फिर हम लोग अपने टॉपिक पर आएँगे। ठीक है, थैंक यू.